और वीडियो देखिए अगर पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए फ्रेस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर विडियो पसंद ना आए तो इसको डिसलाइक कीजिए कमेंट कीजिए और अगर पसंद आए तो दूसरे तोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए थैंक यू वेरी मच्च और ये जानवरों से इंसान में ट्रांस्प्लांटेशन में एक एहम संग्बील की नुमाइंदगी करता है। उमीद है कि आज़ा के अतियात की दाएमें कमी को दूर करने में ये पहला कदम होगा। सर्जिन बाटली ग्रीफ्ट ने सरजरी की बाटली ग्रीफ्ट इस सबका ड्राइवर दिल की बीमारी के इखतामी मरहले में मुबतला मरीजों के लिए एक मौका फराहम करना था जो आतों कवालिफाई नहीं कर पाते थे और उन्हें वक्त पर दिल नहीं मिल पाता था वो अपने दिल की खराब कारकरदगी का टरंस्प्रांट के वालाच कर सकते थी मरीज डेविड बेनिट को हियोमन टरंस्प्लांट के लिए नाहल करार दिया गया था ये फैसला अकसर इस वक्त लिया जा था जब मरीज की बनिया दे सれहत खराम होती थी सरजरी के बाद वो अब फीक हो रहा है लेकिन हक्मी तश्वीश अभी तक गेर यकीनी है महम्मद मही अलदीन यूनिवरसिटी आफ मेरी लैंड मेडिकल सकूल में कारडेक्स जीनो ट्रांस्पलांट प्रोग्राम के डायरेक्टर है महम्मद मही अलदीन हम सब इस सुवर के दिल को इस इनसान में धड़कते हुए देखकर बहुत पुर जोश है इस सुवर के दिल में अब तक हमारी तवकवाद से भी ज्यादा अच्छी कारगर्दगी का मुझाहरा किया है हमने मुस्तरद होने के कोई आसार नहीं देखे डॉनर सुवर का दिल एक रिवर से आया था जो जीनियाती तर्मीम के तरीका कार से गुजरा था तीन जैन जिनकी वज़े से खिंजीर के आज़ा को पहले से रद किया गया था को बाहर निकाल दिया गया था जैसा के एक ऐसा जैन था जो सुवर के दिल के बाफ्तों की इजाफी नश्वनमा का बाइस बनता है इनसानी कुबूलियत के लिए जिम्मदार मजीद छे इनसानी जीनों को जीनों में एडिट किया गया खिंजी रप मुही अलदीम का ख्याल है कि जीनियाती तोर पर तबदील शदा आज़ा की पैवंध कारी से इन हजारों मरीजों के नताइच के तबदील करने में मदद मिलेगी जो हर साल ट्रांस्पुलांट हासिल करने से पहले ही मर जाते है मुही अलदीम हमारे पास ये आज़ा दस्तियाब होंगे हम कर सकते हैं अब जानते हैं हमारे पास जीनियाती तोर पर तबदीली की तक्नीक मौजूद है लहाजा अगर जीनों को तबदील करने के लिए